नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक राजा और एक तोता की कथा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल ज्ञान गंगा को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक राजा था, वह बहुत ही बड़ा शिव भक्त था। शिव जी की बहुत पूजा पाठ किया करता था और उसके राज्य में चारों तरफ खुशहाली थी। एक दिन राजा जंगल में शिकार करने के लिए गया और वह रास्ता भटक गया, लेकिन राजा बहुत थक चुका था। पूरा दिन इधर उधर भटकने के बाद भी राजा को जंगल में रास्ता नहीं मिला। गर्मी का दिन था, इसलिए धूप बहुत तेज निकली हुई थी और गर्मी के कारण राजा को बहुत तेज प्यास लगने लगी। भूख भी लग रही थी, लेकिन प्यास के मारे उसकी जान निकली जा रही थी। अब राजा इधर उधर हर जगह पानी की तलाश में घूमने लगा, लेकिन उसे कहीं भी पानी नहीं मिला। प्यास से उसका गला सूख रहा था। तभी उसकी नजर एक वृक्ष पर पड़ी, जहां एक डाली से टप टप करती थोड़ी थोड़ी पानी की बूंद गिर रही थी। राजा उस वृक्ष के पास जाकर देखने लगा कि हाँ, पानी गिर रहा है। तभी राजा ने पेड़ के पत्ते तोड़े और उनसे एक दोना बनाकर उन बूंदों से जो टप टप पड़ रही थी उनसे दोने को भरने लगा। जैसे तैसे बहुत समय लगने पर आखिर में एक छोटा सा दोना पानी का भर गया। राजा बहुत खुश हुआ कि चलो मेरी कम से कम प्यास तो बुझेगी, कम से कम जो गला सूख रहा है उसमें तो कुछ आराम मिलेगा। अब वह पानी पीने के लिए दोने को मुंह के पास लाया था कि तभी वहां सामने बैठा हुआ एक तोता टें टें की आवाज करता हुआ उड़कर आया और दोने पर झपट्टा मारकर उसे गिरा दिया। अब तो राजा बेचारा उदास होकर बैठ गया क्योंकि उसका सारा पानी नीचे गिर गया। राजा बहुत निराश था कि बड़ी मुश्किल से तो पानी नसीब हुआ और वह भी इस पक्षी ने गिरा दिया, लेकिन अब क्या हो सकता था। ऐसा सोचकर राजा वापस उस जो पत्ते का दोना बनाया था उसको उठाकर फिर से भरने लगा। काफी देर बाद आखिर में वह फिर भर गया। राजा फिर से खुश होकर जैसे ही पानी को पीने लगा तो वही सामने बैठा तोता टै टै करता हुआ आया और दोने पर झपट्टा मारकर गिराकर वापस सामने जाकर बैठ गया। अब राजा बहुत निराश था। प्यास के कारण वह बहुत क्रोध भी उसको आ रहा था कि जोर से प्यास लगी थी जिससे जान निकली जा रही थी। और उसने सोचा, मैं इतनी मेहनत से पानी इकट्ठा कर रहा हूँ और ये दुष्ट पक्षी आता है और मेरी सारी मेहनत को आकर गिरा देता है।
अब मैं इसे नहीं छोड़ूंगा। अब की बार जब ये वापस आएगा तो मैं इसे खत्म कर दूंगा। अब राजा अपने एक हाथ में दौना और दूसरे हाथ में चाबुक लेकर उस दौने को भरने लगा। काफी समय बाद दौने में फिर पानी भर गया। अब वह तोता जैसे ही राजा पीने के लिए चला, तोता टै करता हुआ आया और फिर उस दौने पर झपट्टा मारकर जैसे ही वापस जाने लगा, वैसे ही राजा ने उसको पर चाबुक मार दिया। चाबुक लगते ही बेचारा तोता ढेर होकर नीचे गिर गया और उसके प्राण निकल गए। राजा ने सोचा, इस तोते से तो पीछा छूट गया, लेकिन ऐसे बूंद बूंद से कब तक दोनों को भरूंगा। ऐसा करता हूँ, ऐसे तो मेरी प्यास नहीं बुझेगी, इसलिए जहां से यह पानी टपक रहा है वहीं जाकर ऊपर चढ़कर देख लेता हूँ, वहीं से पानी भर लूंगा। और ऐसा सोचकर वह राजा उस डाली के पास गया जहां से पानी टपक रहा था। जब राजा ने देखा तो उसके पांवों के नीचे की जमीन खिसक गई। उस डाल पर एक भयंकर अजगर सोया था और उस अजगर के मुंह से लार टपक रही थी। राजा जिसको पानी समझ रहा था वह अजगर की जहरीली लार थी। अब राजा के मन में पश्चाताप का समंदर उठने लगा। अब वह रोने लगा और विलाप करने लगा कि हे प्रभु, यह मैंने कैसा पाप कर दिया, यह मुझसे कितनी बड़ी गलती हो गई, मैंने यह क्या कर दिया। जो पक्षी बार बार मुझे जहर पीने से बचा रहा था, क्रोध में आकर मैंने उसे ही मार दिया। काश मैंने संतों के बताए उत्तम क्षमा मार्ग को अपनाया होता, अपने क्रोध पर नियंत्रण किया होता, जो मेरे हितैषी निर्दोष पक्षी की जान नहीं जाती, क्योंकि वह तो बेचारा मुझे बचा रहा था। अब राजा के मन में ऐसा वैराग्य उठा, ऐसा वैराग्य उठा, वह जैसे तैसे अपने नगर को आया और अपने पुत्र को उसने राज सिंहासन सौंप दिया और राज्य की सारी जिम्मेदारी अपने पुत्र को दे दी। अब वह उसके मन में वैराग्य था कि उससे पक्षी का जो मौत हुई है वह उसके दिल से नहीं निकल पाती थी। और अब वह एक संत के कपड़े पहनकर और राज्य को त्याग कर वन में चला गया। वन में जाकर वह तपस्या करने लगा। उसे बस यही था कि किसी से मोह माया नहीं रखनी और बिना सोचे समझे कुछ करना भी नहीं चाहिए। अब वह सिर्फ शिव के गुण गाता, शिव के भजन करता और शिव के ही शिव में गाथा गाता और शिव के ही मंत्रों का जाप करता। जो कुछ फल फूल उसमें कंद फल फूल वन में मिल जाता, उसी को खाकर अपना गुजारा करता। ऐसे करते करते राजा ने अपना जीवन एक संत के रूप में बिताना शुरू कर दिया।
दोस्तों, शिव जी को उन्होंने गुरु माना और शिव में हो गया। तो आपको अगर हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल ज्ञान गंगा को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। रात।